ADHD symptoms. सबसे पहला सिम्टम जो हमें देखने को मिलता है एडीएचडी बच्चों में वो है unfinished task. Unfinished task means task जो होता है, एडीएचडी बच्चे कई तरह की एक्टिविटीज करना चाहते हैं, उनके अंदर बहुत एनर्जी होती है, ठीक है, और वो चाहते हैं कि वो सब कुछ करें, पर उनको कंप्लीट नहीं कर पाते बिकॉज उनका जो इंटरेस्ट है वो चेंज हो जाता है, तो इसलिए वो कोई भी काम शुरू करते हैं तो उसको फिनिश नहीं करते। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है lack of focus. Lack of focus जो है कि बच्चे एक जगह पे अटेंशन पे नहीं कर पाते हैं, ठीक है, कोई भी काम करेंगे तो वो कंटिन्यू ज्यादा देर तक उसको फोकस नहीं कर सकते हैं। So this is called the lack of focus. Next is a mistake. ये जो बच्चे हैं एडीएचडी जो चाइल्ड है, इनको इंस्ट्रक्शंस फॉलो करना अच्छा नहीं लगता है, ठीक है, इनको प्रॉब्लम आती है जब कोई रूल्स एंड रेगुलेशन से रिलेटेड कोई काम इनको करना पड़ता है। ये बहुत केयरलेस सी मिस्टेक्स करते हैं, पर इसका ये मतलब नहीं होता है कि ये आलसी होते हैं या इंटेलिजेंट नहीं होते हैं, बस ये मिस्टेक्स करते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है self focused behaviour. Self focus behaviour जो है वो एडीएचडी का बहुत कॉमन सिम्टम है। ये ऐसे है कि जो बच्चे हैं ऐसे वो इंटरप्ट करते हैं, उनको ये होता है कि उन्हीं की तरफ सारा जो है फोकस रहना चाहिए। जब दो कोई आपस में बात कर रहा है तो वो बीच में क्या करेंगे कि मेरी तरफ फोकस करो, मेरी तरफ आप देखो, ठीक है। इनको अपनी टर्न की वेट करना बहुत मुश्किल लगता है कि लाइक वो अपना बात कब कब जो है वो कंप्लीट कर ले, उसके बाद मेरी बात सुने। नो, ये होते हैं सेल्फ फोकस्ड बिहेवियर वाले चाइल्ड। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है डे ड्रीम्स। ये बच्चे डे ड्रीमर्स होते हैं और इतने खो जाते हैं अपने ड्रीम्स में कि उनके अराउंड क्या हो रहा है उनको ये पता ही नहीं चलता। एक्सेसिव टॉकेटिव होते हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा ये जो है टॉकेटिव नेचर के होते हैं, ठीक है। और ये जो बच्चे हैं इनके अंदर क्या है, एक भूलने की भी एक प्रॉब्लम होती है, फॉरगेटफुलनेस होते हैं, इनको याद ही नहीं रहता है कि इन्होंने क्या किया था, ठीक है, कल क्या काम किया था, सुबह इन्होंने क्या खाया था। तो ऐसे जो सिम्टम है हमें एडीएचडी जो बच्चे हैं उनमें देखने को मिलते हैं।